हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Ajay Shukla आप सभी का स्वागत करता हूं इस वीडियो में। आज के हमारे वीडियो में हम बात करने वाले SBI card के IPO के 360 डिग्री एनालिसिस में। इस वीडियो में हम चार मेजर चीज़ें देखने वाले हैं जो सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ कि ये जो कंपनी है इसका बैकग्राउंड क्या है, इशू डिटेल कब इशू होने वाला है, क्या डेट्स है SBI card IPO के, उसके स्टार्ट डेट क्या है, सब्सक्रिप्शन कब तक चालू है सारे कैटेगरीज के लिए। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हम एक कॉम्पिटिटिव एनालिसिस करेंगे जिसमें हम कॉम्पिटिटिव Strenghts और रिस्क की बात करेंगे कि इस IPO या इस कंपनी से एसोसिएटेड क्या क्या रिस्क है। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो है supsciption status. डे 1 पूरा हो चुका है, सब्सक्रिप्शन के आंकड़े आ चुके हैं। हम वो लाइव फिगर्स देखेंगे कि क्या है स्टेटस सारे कैटेगरीज के लिए, इंडिविजुअल के लिए क्या है और बाकी जो भी एम्प्लॉय स्टेटस क्या है, कितना परसेंट सब्सक्राइब हुआ है, जिसमें हम डिसाइड कर सकते हैं कि कल हमने क्या करना है या आगे इसमें अप्लाई करना है या नहीं करना है, ये आप डिसाइड करते हैं। उसके लिए नंबर्स बहुत ज़रूरी है। और चौथी चीज़, अगर अप्लाई करना है ऑनलाइन तो ऑनलाइन एप्लीकेशन SBI IPO card के लिए कैसे किया जा सकता है, ये चार चीज़ें हैं। एंड तक देखिएगा, कुछ भी मिस मत कीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी है जो इस पर कैपिटलाइज करके मनी मेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं इस IPO के बारे में। तो ये ऑफर फॉर सेल है, 13 करोड़ शेयर्स हैं SBI के जो वो सेल कर रहा है। SBI और कार्ला ग्रुप जॉइंटली सेल कर रहा है, जिससे एक फ्रेश 500 करोड़ का कैपिटल मिलने वाला है कंपनी को। अब एग्जिस्टिंग अगर देखा जाए तो 74% शेयर है पेरेंट कंपनी SBI का और बाकी 26% है कार्ला ग्रुप के पास। अब इस इशू के बाद SBI अपने 4% शेयर डाइवर्सिफाई कर रहा है, वेयरएज कार्ला ग्रुप 10% शेयर इसमें से सेल करके जो उनकी न्यू होल्डिंग है 26% में से 10% सेल ऑफ कर रहा है। अब इस इशू के थ्रू लगभग 10,300 करोड़ के आसपास SBI raise करेगा और ये जो 10% इसका जो साइज़ है इशू का, ये रिजर्व किया गया है SBI के शेयर होल्डर्स के लिए। जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है SBI bank के लिए, उनके लिए 10% जो इशू है ये फिक्स है। और इसके लिए जो रिकॉर्ड डेट कही जाती है कि वो रिकॉर्ड डेट रहेगी SBI IPO की 18 फरवरी को ये होगा। अब अगर हम देखें किसका क्या पोर्शन है, तो जो QIB है, qualified institutional buyer SBI IPO में, वो लेस देन 50% है, अप टू 50% हो सकता है। नेट इंस्टीट्यूशनल बायर्स के लिए 15% है, retail के लिए 35% है। डिटेल्स में जाते हैं। ये जो इशू है ये 2 मार्च से 5 मार्च तक रहेगा। बुक बिल्डिंग इशू के थ्रू ये रेस किया जाएगा। फेस वैल्यू सभी की 10 रुपीज़ है जो SBI card के शेयर्स हैं। IPO pricing 755 rupees का इसका एट पार है, 750 टू 755 की रेंज है। एम्प्लॉयज़ को 75 रुपीज़ डिस्काउंट है इस पे, जो एम्प्लॉय सेक्शन इसमें अवेलेबल है। lot size है 13 शेयर्स का।
13 शेयर्स का एक लॉट होगा और मैक्सिमम 13 लॉट्स के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं। आगे हम देखेंगे। ये BSE NSE दोनों ही जगह लिस्ट रहेगा। अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो PE stands at 45 times. Market cap ये इशू के बाद SBI card का हो जाएगा 70,890 करोड़, या जो लगभग ऐसा समझो कि कुछ चुनिंदा कंपनीज में SBI cards include हो जाएगा। बिड ऑफर 2 तारीख को खुलेगा, 5 तारीख को ये बिड क्लोज होगा। फाइनलाइजेशन ऑफ अलॉटमेंट 11 तारीख को होगा। जिन्हें अलॉटमेंट जो फंड रिलीज है या रिफंड कहते हैं, जो ब्लॉक्ड अमाउंट रहेगा या पेड रहेगा, रिफंड 12 मार्च की डेट रखी है। Credit of shares to demat 13 March और 16 मार्च है IPO share listing, माने 16 मार्च वो डेट है जब आपको ये शेयर सेकेंडरी मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। अब साइज वाइज देखिए, अगर एक लॉट हम अप्लाई करते हैं SBI card का तो वो जाता है 14,345 रुपीज़ पे। मैक्सिमम हम लॉट्स जो अप्लाई कर सकते हैं वो है 13 लॉट्स, जिसमें 247 शेयर्स होंगे, 1,86,000 रुपीज़ का ये लॉट जाएगा। अब pre IPO holding of promoter, हमने जैसे हमारे वीडियो में बात किया था, आप ऊपर आई बटन दबा के रेफर कर सकते हैं कि वो पैरामीटर जिस पे से हम IPO choose करते हैं उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है प्रमोटर होल्डिंग। तो प्रमोटर होल्डिंग 74% था और अब इस IPO के बाद SBI का होल्डिंग SBI card में 69.5% रहेगा, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं हम SBI cards के फाइनेंशियल्स की। तो SBI card एक क्रेडिट कार्ड कंपनी है, ये अपना इनकम दो तरीके से कमाती है। एक हम कहते हैं इंटरेस्ट इनकम, दूसरा है non interest income. Non interest income में आता है processing fee, charges, gateway charges. जैसे कि हम IRCTC की साइट पे से अगर कोई टिकट बुक करते हैं और कार्ड यूज़ करते हैं, क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हैं, तो क्रेडिट कार्ड के चार्जेस लगते हैं, तो वो हो जाता है नॉन इंटरेस्ट इनकम। तो इंटरेस्ट इनकम रही है SBI की <clears throat> 52% FY19 में, और उसके पहले वाले में थी जो हमने 17 के फिगर लिए तो 56% थी। तो थोड़ी गिरावट है इंटरेस्ट इनकम में, मगर हम देखें कि जो नॉन इंटरेस्ट इनकम है इसमें इंप्रूवमेंट हुई है। बात करें समराइज बैलेंस शीट जो SBI card की है, तो लेटेस्ट 31 दिसंबर 2019 के क्लोजर के हिसाब से 2,59,000 मिलियन रुपीस के एसेट्स हैं इनके। और रेवेन्यू माने जो एक तरीके से हम कह सकते हैं सेल्स, ठीक है, रेवेन्यू रिसीट्स रही है 72,000 के लिए और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहा है 11,612। ओवरऑल अगर फंडामेंटली देखें तो ईयर ऑन ईयर सारे फिगर्स में आपको इम्प्रूवमेंट दिख रही है। एसेट्स में इम्प्रूवमेंट है, रेवेन्यू में ज़बरदस्त इम्प्रूवमेंट रही है और प्रॉफिटेबिलिटी में भी बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट रही है। इसलिए शायद से काफ़ी सारे जो एनालिस्ट हैं वो इस IPO के काफ़ी फेवर में हैं और काफ़ी पॉजिटिव मूड बना हुआ है।
तो ये थे फाइनेंशियल्स। अब हम बात करते हैं कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की। तो SBI card की कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ्स क्या है? सबसे पहला, ये इंडिया की second largest credit card issuing company है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैकअप रहा है इस कंपनी का। दूसरी बात, ये लीडिंग प्लेयर है एक्विजिशन में फिजिकल मार्केट और डिजिटल मार्केट में। माने जो ऑफ मार्केट प्रोक्योरमेंट होता है, सोर्सिंग किया जाता है, उसमें SBI card बहुत ही एग्रेसिवली प्रमोट कर रहे हैं। तीसरी चीज़, SBI होने का ब्रांड नेम, जो SBI नाम है, लोगों लोगों तक पहुंचा हुआ है, छोटे छोटे गांव खेड़ों तक, सिटीज़ की तो बात ही नहीं है, और वहाँ भी लोगों SBI को जानते हैं। और चौथी चीज़ कि जो क्रेडिट पोर्टफोलियो है वो काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, काफ़ी सारे अलग अलग ब्रांड्स एसोसिएटेड है। वो पेट्रोल में होंगे, retail में होंगे, ऑनलाइन शॉपिंग में होंगे, जिनके टाइप्स में SBI card jointly card issue करता है, जिससे काफ़ी अच्छा रेवेन्यू और सेल जनरेशन की कंसिस्टेंसी मिलती है। ये थी कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ SBI card की। अब बात करते हैं रिस्क फैक्टर की। ऑफकोर्स हमने बात किया कि काफ़ी सारे स्ट्रेंथ्स हैं, मगर कंपटीशन कार्ड सेगमेंट में बहुत ही ज़्यादा है, आपने विटनेस किया ही होगा। और दूसरा रिस्क है कि जो न्यू अपकमिंग फिनटेक स्टार्टअप्स हैं, जो अलग अलग न्यू मॉडर्न मेथड्स ला रहे हैं पेमेंट गेटवेज के, तो ये एक रिस्क हो सकता है। कार्ड कैटेगरी के लिए काफ़ी सारे जहाँ कार्ड यूज़ किए जाते थे, आजकल UPI use किए जा रहे हैं, तो ये एक चीज़ है जिससे वो इंडस्ट्री का रेवेन्यू कलेक्शन कम हो सकता है। दूसरा है रिसीवेबल जो है इसका क्रेडिट कार्ड का, ये सारा अनसिक्योर्ड में जाता है। तो जो रिस्क है, आज हम प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी दिख रहे हैं, बट इकोनॉमिक कंडीशन और आगे फ्यूचर में इसके प्रॉस्पेक्ट कैसे रहेंगे ये बताना काफ़ी मुश्किल है। रिपोर्ट्स के हिसाब से जो ग्रॉस NPA है ये 2.47% रहा है लास्ट ईयर में, उससे पहले साल देखो तो 2.9% है। तो एक्चुअली NPAs के फिगर भी इम्प्रूविंग है, बट फिर भी रिस्क जो है वो होता ही है, क्योंकि ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो सकते हैं क्योंकि ये अनसिक्योर्ड हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट आज की बात, ये हमारा डे 1 है, 2 मार्च का जो क्लोजिंग है, 5 बजे के आंकड़े आ चुके हैं। QIB category, retail category, सबसे मेन retail कैटेगरी में 0.62x मतलब 62% जो IPO है ये सब्सक्राइब हो चुका है। एम्प्लॉय कैटेगरी में ऑलमोस्ट 80% सब्सक्राइब हो चुका है। अदर कैटेगरी में 0.79% सब्सक्राइब हो चुका है। नेट नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर लगभग 0.12x सब्सक्राइब हो चुका है। QIB के फिगर्स अभी तक क्लियर नहीं है। तो ओवरऑल हम देखें तो 0.39 that is 39% subscription आ चुका है डे 1 पे, और अभी और डे 2 3 बाकी है। तो 3rd, 4th और 5th मार्च पे ये ऑफकोर्स 100% सब्सक्राइब हो जाने के तो बहुत चांसेस है ही, which is very easy, और आने वाले दिनों में लोग ज़्यादा सब्सक्राइब भी करते हैं। तो ये थे हमारे फिगर्स, जो लेटेस्ट लाइव फिगर्स थे SBI card IPO subscription live status हमने शेयर किया अभी।
लास्ट, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो दो तरीके हैं अप्लाई करने के लिए। एक है ASBA, that is application support with block amount. आप SBI card के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आप एसबा के थ्रू कर सकते हैं। अब SBI के लिए जो पॉपुलर एसबा के लिए पॉपुलर बैंक्स हैं जिनके थ्रू आप कर सकते हैं, तो अगर आपका SBI, ICICI, HDFC, PNB, Axis bank, Kotak bank इसमें है तो you can easily apply. इसके अलावा अगर आप UPI method से अप्लाई करना चाहते हैं तो जो मॉडर्न ब्रोकिंग हाउसेज है, टॉप ब्रोकिंग हाउसेज है, जिसमें Zerodha, Edelweiss, 5paisa.com, Sharekhan, Angel Broking, जो भी बाकी UPI method से काम करते हैं वो सारे के सारे के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। और भी अगर आपको कुछ क्यूरीज हैं तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। लास्ट, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें कमेंट करके बताइए कि आपको क्या अच्छा लगा या क्या अगला वीडियो में आप देखना चाहते हैं, तो हम वो वीडियोस बनाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।